हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और मैं आज आपको Point of Intersection निकालना सिखाऊंगा दो स्ट्रेट लाइंस का इन 3D में। और इसी के साथ में मैं आपको अगर दो स्ट्रेट लाइन अगर इंटरसेक्ट नहीं कर रही है 3D में तो उसकी क्या कंडीशन होगी वो भी मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और पूरा समझने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए। तो ये दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन मैंने ली है और इनका Point of Intersection हमें निकालना है। तो और जो पहले वाली स्ट्रेट लाइन है इसे मान लेते हैं लेमडा के बराबर और दूसरी वाली जो है उसको मान लेते हैं म्यू के बराबर। और यहाँ से हम सबसे पहले क्या करेंगे, x, y और z की वैल्यू लेमडा के और म्यू के टर्म्स में निकाल लेंगे। तो पहली वाली इक्वेशन से हम x की वैल्यू निकालें तो x इक्वल्स टू हो जाएगा टू लेमडा प्लस वन, y हो जाएगा थ्री लेमडा प्लस टू और z हो जाएगा फोर लेमडा प्लस थ्री। दूसरी वाली इक्वेशन से निकालें तो x हो जाएगा फाइव म्यू प्लस फोर, y हो जाएगा टू म्यू प्लस वन और z इसकी वैल्यू आएगी म्यू के बराबर। ये हमने x, y और z लेमडा और म्यू के टर्म्स में निकाल लिए हैं। अब हमें जो इनका जनरल Point of Intersection होगा वो आप ऊपर वाले में से या नीचे वाले में से किसी को भी ले सकते हैं, तो हम ऊपर वाले को ले लेते हैं। तो जो ऊपर वाली लाइन का जो जनरल पॉइंट है वो हमने Point of Intersection कंसीडर कर लिया है। ठीक है, आप नीचे वाला भी ले सकते हैं, दोनों से ही जो Point of Intersection आएगा अगर वो दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रही है तो वो सेम होगा। अब हमें इन दोनों लाइन का Point of Intersection निकालना है, तो यहाँ पे हमें इन इक्वेशंस को सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे पहली वाली ये x वाली दोनों की बात करें तो दोनों का जो लेफ्ट हैंड साइड है वो सेम है, तो हम राइट हैंड साइड को क्या कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं। तो टू लेमडा प्लस वन ये बराबर हो जाएगा फाइव म्यू प्लस फोर के। इसी प्रकार से जो दूसरी इक्वेशन है वहां से भी हम y कोऑर्डिनेट इक्वेट कर दे तो three lambda plus two equals to two mu plus one और थर्ड इक्वेशन से mu equals to four lambda plus three. ठीक है, इनको थोड़ा हम अरेंज करके लिख लें तो two lambda minus five mu equals to three, दूसरी equation three lambda minus two mu equals to minus one और थर्ड इक्वेशन हो जाएगी minus four lambda plus mu equals to three. अब यहाँ पर आप इन तीनों इक्वेशंस में से कोई सी भी दो इक्वेशन का यूज करके लेमडा और म्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो हम फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन का यूज करके लेमडा और म्यू की वैल्यू निकालते हैं।
अब इन दोनों इक्वेशन को आप कोई सी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, चाहे सब्स्टिट्यूशन के मेथड से सॉल्व करें चाहे एलिमिनेशन के मेथड से सॉल्व करें। तो हम यहाँ पर एलिमिनेशन की जो मेथड है वो यूज में ले लेते हैं। तो एक जो भी वेरिएबल है उसका जो कोफिशिएंट है वो हमें इक्वल करना है, तो हम लेमडा के कोफिशिएंट्स को इक्वल करते हैं। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन में हमें थ्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सेकंड वाली इक्वेशन में हमें टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करने पर हमें मिलेगा six lambda minus fifteen mu equals to nine और दूसरी इक्वेशन से six lambda minus four mu equals to minus two. ठीक है, अब इन्हें सॉल्व करेंगे, साइन चेंज कर दें हम, माइनस प्लस माइनस। अब ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा कैंसिल। यहाँ पर minus fifteen u plus four mu ये होगा माइनस इलेवन म्यू के बराबर और यहाँ पर मिलेगा हमें इलेवन। तो यहाँ से हमें म्यू की जो वैल्यू है वो मिली है माइनस वन के बराबर। अब ये जो म्यू की वैल्यू है आप इन दोनों में से कोई सी भी एक इक्वेशन में पुट कर दें, तो सपोज हम फर्स्ट वाली इक्वेशन में पुट कर दें तो यहाँ से जो लैम्डा की वैल्यू आपको मिलेगी वो भी आएगी माइनस वन के बराबर। ठीक है, अब ये जो म्यू और लैम्डा की वैल्यू आई है उसको आपको ये जो थर्ड इक्वेशन है उसमें पुट करना है, और अगर ये वैल्यूज के लिए ये इक्वेशन सेटिस्फाई कर रही है तब आपका जो Point of Intersection है वो आएगा। अगर सेटिस्फाई नहीं कर रही है तो वो दोनों लाइन इंटरसेक्ट नहीं करेगी। ठीक है, अगर ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने पर जो थर्ड इक्वेशन है वो सेटिस्फाई हो रही है तभी वो दोनों लाइंस जो है इंटरसेक्ट करेगी, otherwise they will not intersect. तो यहाँ पर म्यू की वैल्यू माइनस वन और लैम्डा की वैल्यू माइनस वन यहाँ पर आप पुट कर दो तो आपको एल एच एस और आर एच एस यहाँ पर मिलेगा बराबर। ठीक है, जैसे कि minus four into minus one minus one equals to three, तो यहाँ पर फोर माइनस वन थ्री मिल जाएगा। तो थर्ड इक्वेशन में भी ये जो वैल्यूज है वो सेटिस्फाई कर रही है, मतलब ये दोनों जो स्ट्रेट लाइन है वो इंटरसेक्ट करेगी। अब Point of Intersection निकालें तो लैम्डा की वैल्यू जो है माइनस वन वो यहाँ पर पुट कर दें। So minus two plus one comma minus three plus two comma minus four plus three, so ये आएगा minus one comma minus one comma minus one. ये आ गया इन दोनों लाइंस का Point of Intersection. अब मैंने आपको बोला था कि ऊपर वाली लाइन का जो जनरल पॉइंट है या नीचे वाली लाइन का जो जनरल पॉइंट है उसमें से किसी का भी आप जनरल पॉइंट ले सकते हैं तो Point of Intersection सेम आएगा। अगर हम नीचे वाली लाइन का जनरल पॉइंट लें जो कि है five mu plus four comma two mu plus one comma mu, और इसमें भी आप म्यू की वैल्यू माइनस वन यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दें तब भी आपको यही सेम पॉइंट मिलेगा, minus one comma minus one comma minus one. ठीक है, इस तरह से दो स्ट्रेट लाइन का Point of Intersection निकालेंगे हम थ्री डी में। अब एक क्वेश्चन और लेते हैं जिसमें हमें बताना रहेगा कि जो दो स्ट्रेट लाइंस जो हमें गिवन है इस क्वेश्चन में वो इंटरसेक्ट नहीं करेगी, ये हमें प्रूफ करना है। सो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें हमें ये बताना है कि ये दोनों जो स्ट्रेट लाइन्स है वो इंटरसेक्ट नहीं करेगी। तो हम पहले वाली को लैम्डा के इक्वेट मान लेते हैं, दूसरे वाली को म्यू के, और इन दोनों लाइंस के जो जनरल पॉइंट्स है वो फटाफट हम निकाल लेते हैं। तो x equals to three lambda plus one, दूसरा y equals to two lambda minus one और z equals to five lambda plus one. अब दूसरी इक्वेशन के जनरल पॉइंट्स निकालें तो x equals to four mu minus two, y equals to three mu plus one और z equals to minus two mu plus one. ठीक है, अब x वाले को x वाले के साथ इक्वेट कर दो, y को y के साथ में और z को z के साथ में, तो three lambda plus one equals to four mu minus two, ये x कंपोनेंट इक्वेट करा, y कंपोनेंट इक्वेट करेंगे तो two lambda minus one equals to three mu plus one और z कंपोनेंट इक्वेट करेंगे तो five lambda plus one equals to minus two mu plus one. अब यहाँ से हम एक पूरी इक्वेशन बना लें लैम्डा और म्यू के टर्म्स में, तो three lambda minus four mu equals to minus three, दूसरी वाली इक्वेशन से two lambda minus three mu equals to two और थर्ड इक्वेशन से five lambda plus two mu equals to zero. अब क्या करना है, कोई भी दो इक्वेशन उठानी है और उनके सॉल्यूशन निकालने हैं और वो सॉल्यूशन थर्ड वाली इक्वेशन में सेटिस्फाई कर रहा है, सेटिस्फाई कराने, अगर वो सेटिस्फाई नहीं करेगा तो ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट नहीं करेगी। तो हम ये जो सेकंड और थर्ड इक्वेशन है इन्हें ले लेते हैं। तो यहाँ से हम, अभी मैं आपको सब्स्टिट्यूशन से सॉल्व करके बता रहा हूँ। तो यहाँ से हम लैम्डा की वैल्यू निकालें तो वो होगी minus two by five mu के बराबर, और ये जो वैल्यू है लैम्डा की वो इस सेकेंड वाली इक्वेशन में पुट करेंगे तो two lambda minus three mu equals to two, lambda की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दें तो two into minus two by five mu minus three mu equals to two, और यहाँ पर हम इसे थोड़ा सॉल्व करें तो हमें मिलेगा minus four mu minus fifteen mu by five equals to two. यहाँ पर मैंने एक गलती कर दी है, पहले वो गलती सुधारने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो प्लस वन है वो यहाँ पर नहीं आएगा, तो जब हम z की वैल्यू निकालेंगे सेकंड इक्वेशन से तो आएगी minus two mu minus one, so minus two mu minus one. और यहाँ पर एक छोटी सी गलती हो गई है, तो गलतियों का आप बहुत ध्यान रखें क्योंकि एक गलती से जो पूरा क्वेश्चन है वो पूरा चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम अब इसे सॉल्व करते हैं। तो जो थर्ड इक्वेशन, थर्ड और सेकंड इक्वेशन को सॉल्व करने की बात कर रहे थे हम, तो यहाँ से हम लेमडा और म्यू की वैल्यू निकालेंगे इन दोनों इक्वेशन का यूज़ करके। तो यहाँ से हम लेमडा की वैल्यू निकालें तो आएगी minus two minus two mu by five के बराबर, और ये वैल्यू अब हम इस सेकंड इक्वेशन में पुट करेंगे तो two into minus two minus two mu by five minus three mu equals to two. यहाँ से म्यू की वैल्यू निकालेंगे, सो वो आएगी। तो इस इक्वेशन को थोड़ा सॉल्व करा और फिर फर्दर हम यहाँ पर पहुँचे। यहाँ से म्यू की जो वैल्यू है वो माइनस फोर्टीन बाय नाइनटीन हमारे पास आई है। अब ये जो वैल्यू है वो हमें इस सेकंड इस इक्वेशन में लेमडा की वैल्यू में पुट करनी है, तो उसके करस्पॉन्डिंग लेमडा की वैल्यू हमें मिल जाएगी। सो लेमडा है minus two minus two mu की value minus fourteen by fourteen by nine, sorry fourteen by nineteen upon five. So lambda हो जाएगा हमारे पास minus thirty eight plus twenty eight by nineteen into five, जो कि आएगा minus ten by five into nineteen, that is minus two by nineteen. ये आई है लेमडा की वैल्यू। अब ये जो लेमडा और म्यू की वैल्यू आई है वो हमें इस फर्स्ट इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करनी है। अगर ये सेटिस्फाई नहीं करेगी तो हमारा जो लाइन है ये दोनों लाइन ये इंटरसेक्ट नहीं करेगी। तो वैल्यूज पुट कर देते हैं, three into minus two by nineteen minus four into fourteen by nineteen, और इसकी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं हम। So minus six by nineteen minus fifty six by nineteen, so ये हमारे पास आएगा नीचे नाइनटीन और ऊपर माइनस सिक्सटी टू, और ये वैल्यू निकालेंगे तो approximately minus three point two six three के बराबर आएगी। आनी कितनी चाहिए थी माइनस थ्री, पर कितनी आ रही है minus three point two six three. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो दोनों लाइंस जो हमें गिवन है वो इंटरसेक्ट नहीं करेगी। ओके, तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये जो Point of Intersection या ये वाला पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Okay, so I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.